नमस्कार, बहुत स्वागत है। देख रहे हैं आप लोग ज्योतिष ज़रा हटके, आपके साथ मैं हूं आपका AstroFriend Santosh Santoshi. <clears throat> अभी कुछ दिन पहले एक कार्यक्रम में हमने बोला था, इस विषय को लिया था कि स्त्रियां, पत्नियां, वाइफ्स अपने पतियों का नाम क्यों नहीं लेती थीं, सिंगल इन्वर्टेड कामा में थीं, क्योंकि आजकल लेने लगी हैं। अभी भी बहुत सारे घरों में इधर ब्याहताएं भी नहीं लेती, लेकिन मैक्सिमम अब नाम लेती हैं। <clears throat> अब भाई देखिए, मेरा पद और कद इस क्षेत्र में लगभग 22 प्लस वर्षों में चल रहा है, अनुभव गम्य है। संयुक्त और ब्राह्मण कुल से मैं हूं, तो मेरा स्व अनुभव भी बहुत है और हम डैम श्योर हैं कि आप लोगों का भी अनुभव बहुत होगा। आप आज की तारीख में जितने लोग हमारा कार्यक्रम देख रहे हैं, आप सबके माता-पिता मैक्सिमम एक दूसरे का नाम नहीं लेते। फिल्मों में भी बहुत चला हुआ है, सुनती हो जी, पुरुष भी नाम नहीं लेता। सामान्य तौर पर मैंने आज तक अपने पिताश्री को माताश्री का नाम <laughs> लेते नहीं सुना। बच्चों के नाम से मिलता था ये कि फलाने की अम्मा, फलाने के पापा, ऐसे। <clears throat> क्या अगर नाम ले ले कोई तो कुछ अनर्थ हो जाएगा, एक बड़ा प्रश्न है, क्योंकि आज की जनरेशन को रीज़न चाहिए, लॉजिक चाहिए, बिल्कुल जरूरी भी है। मैं इस बात का फुल समर्थन करता हूं कि तर्क चाहिए, तर्क चाहिए और समझ में आना चाहिए। जब तर्क होगा तो समझ में आएगा। तो ये बड़ा प्रश्न है कि क्या नाम लेने से कुछ अनर्थ हो जाएगा। दूसरा प्रश्न, क्या पत्नी पति का नाम ले लेती है तो रिश्ता नहीं चलता? क्या पत्नी पति का नाम ले लेगी तो कुछ ग्रह पीड़ित हो जाएगा? क्या पत्नी पति का नाम ले लेगी तो पति का आयु कम होगा? ये भी मैंने सुना है। इन सारी बातों को समझने की आवश्यकता है और ग्रहीय ढांचे में सेट करने की आवश्यकता है। ये विषय आज जो हम लेकर के आए हैं और जो हम तर्क देने जा रहे हैं ग्रहीय आकलन से, इस विषय को तो हम ठोक कर चैलेंज कर रहे हैं कि यह विषय पूरे यूट्यूब पर किसी भी भाषा में नहीं मिलेगा इस तर्क के साथ। हो सकता है सामान्य बात कोई व्यवहारिक पक्ष रख दे, ऐसा कुछ कंटेंट मिल जाए, लेकिन ज्योतिषीय कंटेंट जो हम ग्रहीय कनेक्शन देंगे वो इम्पॉसिबल है। तो आइए इस असंभव सी बात को संभव करते हुए समझने की कोशिश किया जाए। नंबर एक, हमारा वाणी, हम, हमारी वाणी, हमारा जो शब्द प्रस्फुटित होते हैं वो हमारी कुंडली के सेकंड हाउस से कनेक्टेड रहते हैं। ध्यान दीजिएगा, सेकंड हाउस से कनेक्टेड होते हैं। कुंडली का द्वितीय भाव यह वैवाहिक, वैवाहिक जीवन का पति या पत्नी के आयु का भाव होता है। आपके जीवन में पति सुख कितना होगा, आपके जीवन में पत्नी सुख कितना होगा, इसका आंकलन सबसे ज्यादा सेकंड हाउस से पता चलता है और द्वितीयेश की स्थिति से पैदा पता चलता है। ध्यान दीजिएगा, ध्वनि का कारक सूर्य और एकादश भाव है। यदि कोई भी स्त्री या पुरुष एक दूसरे के नाम का संबोधन करते हैं तो द्वितीय भाव थोड़ा सा क्षरित होता है। अब आप पूछेंगे कैसे? द्वितीय भाव सप्तम से अष्टम पड़ता है और लग्न से द्वितीय पड़ता है। यह समझने की बात है। जब यहां से ध्वनि निकल गया तो गया। एक दृष्टांत सुनाता हूं, ये थोड़ा सा लंबा लम, वीडियो जाएगा तो धैर्य के साथ बैठिएगा। एक दृष्टांत ये था कि ये पिताजी ने हमको सुनाया था, पति पत्नी थे, ब्राह्मण ब्राह्मणी थे, जीवन यापन चल रहा था। ब्राह्मणी जो थी वो बहुत पूजा पाठ धर्म कर्म करने वाली, सुबह से लेकर शाम तक में आसन पर ही विराजमान रहती थी और उलाहना दिया करती थी अपने पतिदेव को कि आप तो कुछ पूजा पाठ नहीं करते, आप तो बिल्कुल ऐसे हैं वैसे। वो मुस्कुराते थे, बोलते थे कि हाँ हम थोड़ा प्रदर्शन नहीं करते, पूजा तो चलता ही रहता है। तो मुस्कुरा के बातों को टाल दिया करते थे। एक दिन क्या हुआ कि वो सो रहे थे और सोते सोते उनके मुख से राम नाम का उच्चारण हो जाता है। पत्नी जगी हुई थी, ब्राह्मणी देवी, और प्रसन्न हो गई सुन करके। तो जब उनका ब्राह्मण देव का नींद खुली, नेत्र खुले, तो देखे तो बड़ी प्रसन्न मुद्रा में पत्नी थी। तो पूछने लगे कि आज तो बड़ी प्रसन्न है आप, क्या हुआ? तो उन्होंने कहा अच्छा आप तो बड़ा झूठ बोलते हैं। बोले अरे हमने कहाँ झूठ बोल दिया? तो उन्होंने कहा कि पता है जब आप सो रहे थे तो आपने राम नाम का उच्चारण किया था। और इस बात को सुनकर वो ब्राह्मण अवाक रह गए। बोले क्या मेरे मुंह से राम निकल गए? ये है पॉइंट, यहां ध्यान दीजिएगा। क्या राम निकल गए मतलब वो चले गए। और इसके बाद उन्होंने अपने प्राण पखेरु त्याग दिए। भाव ला रहा हूं, विषय को कनेक्ट करने की कोशिश कर रहा हूं कि रखना है <laughs> निकालना नहीं है। ध्यान दीजिएगा, गहराई से इसको समझने की कोशिश करिएगा, भाव से समझने की कोशिश करिएगा। रखना है, निकालना नहीं है। तो बहुत बड़ी बात होती है सम्मान की। सूर्य सम्मान प्रतिष्ठा का कारक है, ध्वनि का कारक एकादश भाव से संबंध निकलता है। अगर आपके जन्मांक में, अगर आपकी कुंडली में सूर्य पीड़ित होगा तो आप किसी भी के नाम को बिगाड़ेंगे। ए फलनवा, ए ढमकवा, हे सुनरत है रे। तो सूर्य द्वितीय भाव कनेक्शन देख लिया आपने, निकालना नहीं है, खर्च होगा, व्यय होगा, तो क्षरित होगा रिश्ता, रिश्ता खंडित होता जाएगा। नाम ना लेना ही सर्वोत्तम सम्मान का परिचायक है। आप ऑफिस जाते हैं तो अपने बॉस का नाम नहीं लेते हैं, सर कहते हैं। लेके देख लीजिएगा, लेके देख लीजिएगा। फिर पद से संबोधन होता है, मैनेजर साहब, सेक्रेटरी साहब, फलाने साहब, पद से संबोधन, मतलब नाम को हम एक प्रकार से, कुछ लोग तर्क देते हैं कि अरे नाम लेने के लिए ही तो बना है। नहीं, नाम लेने के लिए बना तो है, लेकिन अनजानों के लिए बना है। अब पोस्टमैन आया, संतोष उपाध्याय कहाँ रहते हैं, अब वो थोड़ी पता उसको आचार्य जी हैं। तो हम पद पद से उसको सम्मानित करते हैं, वो भी एक प्रकार का विशेष सम्मान होता है, विशेष सम्मान होता है, वो भी विशेष सम्मान।
तो जो भी परंपराएं थी हमारी, ना जाने कब से चली आ रही थी, हमको तो नहीं ज्ञात है, लेकिन आँख खुली तो हमने जो पाया और आज जो पा रहा हूं, और पाने के साथ जो दुर्भाव आ गया उसमें, वो बहुत कष्ट साध्य है। तो हम तो यही उम्मीद करेंगे कि सम्मान स्त्री और पुरुष, पति और पत्नी दोनों एक दूसरे का देते रहेंगे, द्वितीय भाव और सूर्य को बैलेंस किए रहेंगे और एक दूसरे के प्रति यूं ही समर्पित रहेंगे। नाम ना लेकर के भी हम प्यार ही प्रदर्शित करते हैं, कोई दबाव नहीं महसूस करते। वैसे भी आजकल प्रचलन में सोना बाबू और क्या-क्या नाम करके खूब चला है, इसके मीम्स भी बनते रहते हैं। तो है वो भी एक भाव है, वो भी एक चलता है, जानू और क्या-क्या और भी तमाम प्रकार के संबोधन होते हैं। आए दिन टिकटॉक वगैरह जब था तो उस पर मैं देखता था, अभी भी कभी-कभी रील्स वगैरह पे देखता हूँ। भाव वो भी है। तो ये सारी चीज़ें बैलेंस करने के लिए हैं। मूल है कि रिश्ता बचना चाहिए, रिश्ते में समर्पण होना चाहिए, रिश्ते में प्यार होना चाहिए, रिश्ते में एक दूसरे के लिए डेडिकेशन दिखना चाहिए। Thank you so much आपके प्यार बनाए रखने के लिए। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी कही बात समझ में ज़रूर आई होगी। तो हमारे जो पुरातन परंपराएं हैं उसमें बहुत जगह पर मॉडिफिकेशन हुआ, उसको नवीनीकरण किया गया, लेकिन नैतिकताओं का हनन करके करना ये ठीक नहीं लगता। बाकी योर्स लाइफ योर्स चॉइस। नमस्कार, श्री राधे।